नया दिन है, नया सवेरा और एक नई ज़िंदगी। क्या आपके बिज़नेस में आपको मुनाफा होगा? क्या आप जिस पार्टनर को महीनों से ढूंढ रहे हैं, आज आपको मिलेंगे? या आपका यूट्यूब चैनल पूरी दुनिया देखेगी? आपकी हेल्थ कैसी रहेगी? आपके आप जिस प्रमोशन का महीनों से इंतज़ार कर रहे हैं, आज वो मिलेगी? अगर आपके पास सवाल है तो हमारे पास उनके जवाब भी हैं। इन सवालों के जवाब ढूँढने के लिए हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी पता लगे कि उनका दिन कैसे जाने वाला है। नमस्ते, मैं गगन मिनोचा आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ एस्ट्रो योगी के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं डेली होरोस्कोप में राशि चक्र की पहली राशि मेष के साथ।
राशि मेष ओवरव्यू।
आपके घर में खुशियों का माहौल बना हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप अपने परिजनों और दोस्तों के साथ मजा कर रहे हैं। विदेश से भी आपके कुछ रिश्तेदार आ सकते हैं, उनके स्वागत के लिए तैयार रहें। काम का बोझ शायद आपको उनके साथ का मजा ना लेने दे, लेकिन आप दोनों में संतुलन बनाने की कोशिश करें।
राशि मेष रोमांस।
अपने पार्टनर की योग्यता को लेकर आज आप थोड़ा असंतुष्ट होंगे। आपको अपनी अपेक्षा में बहुत नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, पर फिर भी यथार्थवादी बने। अगर आप पूर्णता की तलाश में रहेंगे तो निराशा के अलावा आपको कुछ हाथ नहीं लगेगा। आप पाएँगे कि कोई आपकी ओर निहार रहा है।
राशि मेष करियर।
इस समय आप आराम से नहीं बैठ सकते। आज आप जहाँ हैं, वहाँ पहुँचने के लिए आपने कड़ी मेहनत की है, लेकिन अब ढीले पड़कर अपनी सफलता को खराब ना होने दें। आप मेहनत करते रहें और परेशानी के वक्त अपनी शक्ति और दृढ़ निश्चय का लाभ लें। याद रखें कि आप कभी भी अपनी सफलता को नजरअंदाज ना करें।
राशि मेष फाइनेंस।
आर्थिक संभावनाएँ सरकार संबंधित व्यापार के लिए बढ़ेंगी, आपके काम शांति से आगे बढ़ेंगे और आपकी आय बढ़ेगी। आज के दिन को ज़्यादा से ज़्यादा काम खत्म करने के लिए इस्तेमाल करें और देखें कि आपका बैंक अकाउंट किस तरीके से बढ़ता है।
राशि मेष हेल्थ।
आज आप अच्छी सेहत की उम्मीद रख सकते हैं, इसलिए आप शारीरिक व्यायाम करते रहें। आप स्वास्थ्य में थोड़ी सावधानी बरतें ताकि आप किसी पुरानी बीमारी के कारण पिछड़ ना जाएँ। ध्यान रखें, जरा सा आलस आपको फिर से परेशानियों में डाल सकता है। आप अपने अच्छे खान पान और मनोरंजन संबंधी क्रियाओं पर ध्यान दें ताकि आप अच्छी जीवन शैली अपना सकें।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान अपनी चरम सीमा पर रहेगा, इसलिए समय निकालकर किसी धार्मिक स्थान पर जाएँ। आज का दिन लंबे समय के लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए बहुत ही अच्छा है।
राशि वृष रोमांस।
आज आप अपने रोमांस जीवन में महसूस करेंगे कि पार्टनर की खोज के मामले में पूर्णता की अपेक्षा के बजाय यथार्थवादी होकर यथासंभव अच्छे पार्टनर की खोज की जाए। पार्टनर से अगर कोई गलती होती है तो धीरज रखें। आपने भी कई दफ़ा वह गलती की है। पार्टनर के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि वो आपको प्यार करता है।
राशि वृष करियर।
यदि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में हैं, तब आज का दिन काफ़ी उत्पादक सिद्ध हो सकता है। आज आपकी सृजनात्मकता अपने चरम पर है। आपके उच्च अधिकारियों द्वारा आपकी कड़ी मेहनत पर आपको प्रशंसा व प्रगति प्रदान की जाएगी।
राशि वृष फाइनेंस।
कड़ी मेहनत की बदौलत आपको अपने काम में सफलता मिलेगी। काम के सिलसिले में आज का दिन बड़ा व्यस्त जाएगा, लेकिन यह मेहनत बेकार नहीं जाएगी। आपकी आमदनी भी आज बढ़ने वाली है। शायद कहीं से कोई बोनस मिलने या फिर कहीं पैसा लगा रखा है तो उसकी कीमत बढ़ने की खबर मिले। इसका आनंद उठाइए। आखिर ये आपकी लंबी और कड़ी मेहनत का फल है।
राशि वृष हेल्थ।
आज आप ज़्यादा व्यायाम नहीं कर पाएँगे, इसलिए आपको आलस छोड़कर ज़्यादा व्यायाम पर ध्यान देना होगा। ठीक से व्यायाम न करने के कारण आपको दर्द या मोच भी आ सकती है। आपको इस परेशानी का हल बाद में निकालने की जगह अभी निकालना होगा। अच्छी तरह से व्यायाम के लिए जिम शुरू करें।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज जहाँ तक आपके व्यावसायिक उद्देश्यों का सवाल है, आपके सितारे गर्दिश में ही हैं। आपको इसी जीवन में सब कुछ चाहिए, जैसे दोस्त, परिवार, पैसा, शोहरत और सफलता। अपने लक्ष्यों को पाने के लिए अभी से काम पर लग जाएँ। लक्ष्य प्राप्ति की इस राह पर शायद आपकी सभी उम्मीदें पूरी न हो पाएँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप परिस्थितियों से हार मान लें। तब तक लड़ते रहें जब तक कि आप अपना लक्ष्य प्राप्त न कर लें।
राशि मिथुन रोमांस।
आज का दिन आपके रोमांस के लिए भाग्यशाली है। आप किसी नए व्यक्ति से मिलेंगे और आपको अपनी ज़िंदगी में प्रेम का फूल खिलता नज़र आएगा। आप इरादा ठीक रखें, रिश्ते बनाने की दिशा में अग्रसर हों। आप इस नए रिश्ते को एक खास रूप दे सकते हैं।
राशि मिथुन करियर।
आज आपके सभी रुके हुए काम पूरे हो सकेंगे। सिर्फ़ आपको उन पर एक बार नज़र डालनी होगी। आप में से जो लोग अपना डिपार्टमेंट बदलने की सोच रहे हैं, वो आज ऐसा कर सकते हैं।
फाइनेंस।
इस समय संपत्ति को लेकर किसी पारिवारिक झगड़े की संभावना हो सकती है। पैतृक संपत्ति को लेकर बहस को न होने देने की कोशिश करें। दूसरे परिवारों के कब्जे से होने वाले विभाजन से भी बचना चाहिए। इन दिनों दोनों पक्षों में मैत्रीपूर्ण हल नहीं दिख रहा है, इसलिए न्यायपूर्ण हल के लिए बहस को कुछ दिनों के लिए टाल देना चाहिए।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि आपकी ऊर्जा उच्च स्तर पर है। अगर आपके शहर में आज लंबी दौड़ है तो अवश्य भाग लें। आपके साहस की तरह आपकी ऊर्जा शक्ति भी उच्च स्तर पर है। इस समय का सदुपयोग करें, जिससे आप मनवांछित फल प्राप्त कर सकते हैं और इसमें आपकी मिलनसार सामाजिक क्रियाएँ भी सहयोग देंगी।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आपका मन करेगा कि आप कहीं बाहर घूमने जाएँ। आप सोच में पड़ जाएँगे कि जाएँ तो जाएँ कहाँ, क्योंकि आपका मन कई जगहों पर अटका पड़ा है। आपके साथ जो घूमने जा रहे हैं, उनकी पसंद का भी ध्यान रखें। आपको अगर कोई समझौता करना पड़े तो कर लें। अंत में आप अपनी यात्रा का खूब मज़ा लेंगे।
राशि कर्क रोमांस।
ग्रहों के प्रभाव से आप अपने प्यार के साथ आज गर्मजोशी महसूस करेंगे और उनके साथ में आनंद कर सकेंगे। दोनों को जो अच्छा लगे ज़रूर करें। इससे आपसी प्रेम और जुड़ाव अनुभव होगा।
राशि कर्क करियर।
आज आप किसी करियर सलाहकार से सलाह लेने की चाह रखेंगे। यह व्यक्ति आपकी करियर से संबंधित सभी परेशानियों को दूर कर देगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आप सही सलाहकार का चुनाव करें, ताकि आपका सही मार्गदर्शन हो और आप अपनी आवश्यकता अनुसार सही करियर का चुनाव कर सकें।
राशि कर्क फाइनेंस।
जो लोग व्यापार में हैं, उन्हें आज कोई बड़ा आर्थिक लाभ मिलने वाला है। साथ ही आपकी साख भी कायम होने वाली है। आप और आपकी कंपनी की अच्छी तरक्की होने वाली है। इस बदलाव का अपने काम की जगह पर सकारात्मक उपयोग कीजिए। इसके लिए नए संपर्कों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आपको थोड़ा तनाव रहेगा। आप कुछ ऐसी क्रियाएँ करें, जैसे किताब पढ़ना, दोस्तों के साथ बाहर घूमना, ताकि आप उदासीनता से बाहर आ सकें।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज शायद आप खुद को अपनी इच्छाओं और जिम्मेदारियों के बीच झूलता हुआ पाएँगे। एक तरफ़ आप सामाजिक समारोह में बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहेंगे और दूसरी तरफ़ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप अपना काम भी समय पर पूरा करें। ये संतुलन बनाए रखना तो कभी भी आपकी परेशानी थी ही नहीं तो फिर देर किस बात की है? सबको खुश रखें।
राशि सिंह रोमांस।
आप किसी के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने से पूर्व भली प्रकार सोच विचार कर लें। विवाह होने पर आपको अपने साथी की भावनाओं और इच्छाओं पर खरा उतरना होगा, इसलिए ये महत्वपूर्ण निर्णय भली प्रकार सोचकर ही लें।
राशि सिंह करियर।
आज का दिन विद्यार्थियों के लिए शुभ है। आपको आत्मविश्वास भरा हुआ मानस लेकर स्वयं पर यकीन करना चाहिए। आपका डर इस नींव को कच्चा कर देगा, इसलिए अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन करें।
राशि सिंह फाइनेंस।
आपके आर्थिक हालात स्थिर हैं। आपने अपनी राह में आने वाली मुश्किलों का बड़ी हिम्मत से सामना किया है। अब सब कुछ आपके पक्ष में है, इसलिए किसी भी चुनौती का जमकर सामना करें। आर्थिक हालात ठीक हों तो बड़ी मुश्किल से निपटना आसान हो जाता है।
राशि सिंह हेल्थ।
अच्छा स्वास्थ्य पाने के लिए आपको सकारात्मक विचारों पर ध्यान देना होगा, मगर आपको ताकतवर, हठपूर्वकता और भावुकता की ज़रूरत है ताकि आप अच्छे स्वास्थ्य की तरफ़ आने वाली हर परेशानी को दूर कर दें। लंबे समय तक अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाने के लिए आपको सकारात्मक विचार रखने होंगे। आप जल्द ही अपनी ज़िंदगी में ये बदलाव देख पाएँगे।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आपका अपने परिवार के लोगों के साथ झगड़ा होने की प्रबल संभावना है, इसीलिए जरा अपनी कथनी पर काबू रखें। अगर आप किसी कारण उत्तेजित हो भी जाएँ, तो बात को समझते हुए अपने गुस्से पर काबू रखें। किसी बहस में पड़ने से आपकी सेहत पर भी बुरा असर पड़ेगा।
राशि कन्या रोमांस।
आपका प्यार और वफादारी से भरपूर व्यवहार आपके रोमांटिक ज़िंदगी के काले बादलों की छटनी कर देगा। अपने चाहने वाले का साथ मिलने के कारण आप अपने प्यार का आनंद ले सकेंगे, जो कि आपकी ज़िंदगी भर की यादगार हो जाएगा। साथ ही आप ज़िंदगी का सही मायने में आकलन कर सकेंगे।
राशि कन्या करियर।
आज विद्यार्थी अगर अपने करियर को लेकर किसी उलझन में हैं, तो उन्हें किसी निपुण करियर सलाहकार से बात करनी चाहिए। ध्यान रहे कि आप सही सलाहकार का चुनाव करें, जो कि आपको अच्छी सलाह दे सके। इस सलाह का पूरा लाभ उठाएँ, सब कुछ सही होगा।
राशि कन्या फाइनेंस।
अगर आप व्यापार में हैं तो पाएँगे कि इन दिनों आपके माल की बिक्री का ग्राफ तेज़ी से ऊपर जा रहा है और आज भी ऐसा ही होगा। अपने काम की गुणवत्ता बनाए रखिए, आपको लाभ होगा। आपके इस प्रदर्शन से आपके बड़े अधिकारी भी आपके कायल हो रहे हैं।
राशि कन्या हेल्थ।
आगे बढ़ें और अपनी आकांक्षाओं को पूरा करें, लेकिन आप अपने लक्ष्य से डगमगाएँ नहीं, क्योंकि आपके द्वारा बढ़ाए गए कदम आपको अपने लक्ष्य की ओर ले जा रहे हैं। सेहत से संबंधित परेशानियाँ आज खत्म हो जाएँगी और उसके बाद आप खुद को स्वस्थ महसूस करेंगे। क्यों ना आप जिम जाना शुरू कर दें?
राशि तुला ओवरव्यू।
आज का दिन अद्भुत अनुभव व जोश से भरा होगा। आज आपको अपनी रोज की दिनचर्या से मुक्ति मिलेगी और आप अपने आप को तरोताजा कर पाएँगे। तो फिर इंतज़ार किस बात का है? अपने प्रियजनों के साथ कहीं बाहर घूमने जाएँ, प्रकृति की सुंदरता का मज़ा लें और खूब मस्ती करें।
राशि तुला रोमांस।
आज प्रेम में आपको निराशा मिल सकती है। आप समझते हैं कि प्रयासों के बाद भी आप प्रेम के क्षेत्र में सफलता नहीं पा रहे हैं। अपने आप को चिंता मुक्त कर थोड़ा समय दीजिए। आप जितने सच्चे और सहज रहेंगे, उतना ही लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे।
राशि तुला करियर।
परीक्षा की इस घड़ी में आप अपनी रचनात्मकता से मिले हुए मौके को अपने हक में कर पाएँगे। आप ये जान सकेंगे कि मेहनत का कोई और विकल्प नहीं है और सफलता का कोई और छोटा रास्ता नहीं है। इसलिए अपना ध्यान अंतिम लक्ष्य पर रखें और अपने आसपास एक मज़बूत टीम बनाने की कोशिश करें।
राशि तुला फाइनेंस।
पिछले कुछ दिनों में आपको आर्थिक मामलों में अच्छा फ़ायदा हुआ है, सो आज मौज मस्ती के लिए कुछ खर्च करने का मौका है। इसका आनंद लें। इस खुशी में उन्हें मत भूलिएगा जो अच्छे बुरे में आपके साथ खड़े होते हैं। किसी अच्छे काम के लिए आज कुछ दान भी कीजिए।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप डॉक्टर के पास सलाह के लिए जाएँगे। हो सकता है आपके अंदर ही अंदर कोई ऐसी बीमारी हो गई हो जो पढ़े लिखे डॉक्टर द्वारा ही पकड़ी जा सके।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आप अपने परिवारजनों या दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। इस यात्रा से आपका तनाव दूर हो जाएगा और आप खूब मज़ा करेंगे। इस यात्रा के रोचक किस्सों को आप आने के बाद सबके साथ बांटना चाहेंगे।
राशि वृश्चिक रोमांस।
पिछले कुछ समय से रोमांस के क्षेत्र में कई रुकावटें आई हैं, किंतु अब सकारात्मक विकास होने की पूरी संभावना है। आज अपना संयम बनाए रखें व अपने जीवन में महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान दें।
राशि वृश्चिक करियर।
आपकी जिज्ञासु प्रवृत्ति के कारण आपको अपने प्रयासों के परिणाम तुरंत ही मिल सकेंगे। अगर आप काम को नई तरीके से करना चाहते हैं तो आपको रचनात्मक होना पड़ेगा। आपके धैर्य और समस्या को समझने की क्षमता के कारण हर काम में आपको सफलता मिलेगी। अपने प्रयास में सफल होने के लिए आपको बात के हर पहलू पर विचार करना चाहिए और अपने अधीनस्थों की सलाह भी लेनी चाहिए।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
यदि आप सेवा के क्षेत्र में काम करते हैं, तब आज का दिन विशेष फल देने वाला है। आपको ये ध्यान रखना है कि आप अपने व्यापार का सही विज्ञापन व विस्तार कर रहे हैं, जिसके सही फ़ायदे आपको मिल सकें। आज आपको बोनस व विशेष लाभ मिलने की भी संभावना है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि आप बहुत समय से बैठे रहने का काम कर रहे हैं और उसका हर्जाना आपके शरीर को देना पड़ रहा है। आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, पर आपको कुछ दर्द हो सकता है। अब वो समय आ गया है जब आपको उठकर जिम जाना होगा। इससे आपको दुनिया अच्छी लगने लगेगी।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आपका मन अपने दोस्तों के साथ खूब मौज मस्ती करने का होगा। आजकल आपके रिश्तों में सुधार आ रहा है, जिससे आपको बहुत खुशी मिल रही है। आज आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिजनों या मित्रों के साथ बिताएँ और अपने जीवन का मज़ा लें।
राशि धनु रोमांस।
आप दोनों के बीच आपसी नजदीकी और जज्बात आज उफान पर हैं। आप दोनों में से कोई एक रिश्ते को गहरा बनाना चाहता है। अपनी भावनाओं को खुलकर ज़ाहिर करें और सुनें भी। आप दोनों के रिश्ते में नई ऊंचाई आ सकती है।
राशि धनु करियर।
आज का दिन नौकरी में बदलाव के संकेत करता है, लेकिन ये बात ध्यान में रखिए कि दूर के ढोल सुहावने होते हैं। आपको नवीन संस्थान में काम करने के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा देनी होगी। आपको अपना आत्मविश्वास और नवीन वातावरण के साथ सामंजस्य बैठाने की शक्ति को बढ़ाना होगा।
11 फरवरी 2015 राशि धनु फाइनेंस।
इन दिनों अर्थ जगत में भड़कीले विज्ञापनों वाले व्यावसायिक निवेश से बचने का प्रयास करें। परंतु अगर आप इसके प्रत्येक पहलू को परख सकें और आपके अनुसार यह खरा साबित हो तो आप निवेश कर सकते हैं। आज इसमें लाभ होने की अधिक संभावनाएँ हैं। आज आपके सम्मुख जो भी व्यवसाय के नए अवसर आएँगे, उससे आप उम्मीदें कर सकते हैं। परंतु आप उन्हीं पर आश्रित होकर निश्चिंत न हो जाएँ, बल्कि सोच समझकर कदम उठाएँ।
राशि धनु हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं, मगर कोई अच्छी खबर मिल जाने के बाद मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छा महसूस करेंगे। अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाते हुए व्यायाम और ताजी हवा का भी लुत्फ उठाएँ।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप उन लोगों से थोड़ा हताश हैं जिन्होंने आपको निराश किया है। आपको लगेगा कि लोग वादे तो कर लेते हैं, लेकिन उन्हें निभाते नहीं। आपको आज अपना दिमाग शांत रखना होगा। आपके काम में आने वाली ये रुकावट अस्थायी है, जो समय के साथ खुद ही समाप्त हो जाएगी।
राशि मकर रोमांस।
आपको चाहिए कि आप अपने साथी के समक्ष अपने प्यार को इस प्रकार व्यक्त करें, जिससे वो आज कुछ नयापन व खास अनुभव कर सके। इस बात का ध्यान रखें कि प्रोत्साहन तारीफ़ पाकर इंसान की कार्यक्षमता बढ़ जाती है। इससे आपको सकारात्मकता की अनुभूति होगी। इसलिए अपने प्यार को बढ़ावा देने के लिए अपने साथी को प्रोत्साहित करें, उसकी तारीफ़ करें।
राशि मकर करियर।
चिकित्सा के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को अपने कार्य क्षेत्र से बाहर का काम मिलेगा और उन्हें आश्चर्य मिश्रित आनंद होगा। आपको अपने काम पर ध्यान केंद्रित करना है। ये समय जल्दी ही बीतेगा। ये विश्वास रखें कि आपने सही निर्णय लिया है।
राशि मकर फाइनेंस।
अगर आप शेयर बाज़ार में काम कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपका आर्थिक पक्ष आपके लिए मज़बूत बना रहेगा। आज के दिन आप काफ़ी सुरक्षित महसूस करेंगे।
राशि मकर हेल्थ।
आज खुद पर संयम रखें ताकि आपको परेशानी न हो। तनाव से आपको अनिद्रा की परेशानी हो सकती है। आज अपनी ज़ुबान पर भी संयम रखें, तभी आपको स्वास्थ्य लाभ मिलेगा।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आपके किसी यात्रा पर जाने का योग बन रहा है। आप शायद इस यात्रा पर परिवार के साथ जाएँ। शायद ये छोटी सी ही यात्रा हो, लेकिन इसका आपके जीवन में बड़ा महत्व होगा। आप इस यात्रा का पूरा मज़ा लें।
राशि कुंभ रोमांस।
दोनों के बीच हाल की कुछ मनमुटाव के बाद आज आप एक दूसरे से फिर बंध गए हैं। आपने एक दूसरे को बेहतर समझा है और बातचीत की है। अपने पार्टनर की बात को तरजीह दें और ध्यान से सुनें। रिश्ता रास्ते पर आ जाएगा। उसे सहारा दें। ये आप दोनों को खुश रखेगा।
राशि कुंभ करियर।
आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने स्वार्थ के लिए आपको गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। आप शायद उनकी चाल को समझ ना पाएँ, लेकिन आपको महसूस होगा कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है। आज आप अपनी भावनाओं पर काबू रखें और दूसरों के कहने में ना आएँ। आज आप थोड़े तुनक मिजाजी हो सकते हैं, वरना सब कुछ ठीक ही चल रहा है। आज आप आराम करें और कुछ ऐसा करें जिससे आपको खुशी मिले।
राशि कुंभ फाइनेंस।
यदि आप किराए के घर में हैं तो अपना घर खरीदने के लिए आज विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए, ताकि पता तो लगे कि आपके लिए किस तरह के घर उपलब्ध हैं। आपको लगेगा कि इसका भविष्य में अच्छा फ़ायदा मिल रहा है, इसलिए अखबार उठाइए और विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए।
राशि कुंभ हेल्थ।
अगर आप ब्लड प्रेशर और मधुमेह के शिकार हैं तो आज आप अपनी सेहत में बदलाव देखेंगे। आप डॉक्टर की सलाह मानते चले आ रहे हैं, इसलिए इस वक्त भी उनकी सलाह के अनुकूल चलें। आज आप हल्की कसरत और सही भोजन करें, आपकी सेहत में सुधार आएगा।
राशि मीन ओवरव्यू।
परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जाने से आपके रिश्तों में और मजबूती आएगी। याद रखें कि खुद को तरोताजा महसूस करने के लिए परिवार के साथ समय बिताने से ज़्यादा अच्छा कोई विकल्प हो ही नहीं सकता। इन सुनहरे पलों का पूरा आनंद लें और अपने जीवन को जी भर कर जिएँ। आप अपनों के साथ समय बिताने के लिए उनके साथ किसी छोटी सी यात्रा पर भी जा सकते हैं।
राशि मीन रोमांस।
आज आप दोनों के मिलकर सामना करने से संबंध की मुश्किलें दूर हो जाएँगी। अपने संबंध को यादगार व खुशगवार बनाने की कोशिश करें। एक दूसरे को हर समय सलाह व साथ दें। संबंध बनाए रखने के लिए याद रखें कि आपसी समझ लंबे समय तक चलने वाले संबंध की नींव रखेगी।
राशि मीन करियर।
आमतौर पर आप बहुत आत्मविश्वासी हैं, लेकिन आज आप पाएँगे कि आपके विरोधियों का दबाव आपके आत्मविश्वास को कम कर देगा। आपको कभी भी खुद को विरोधियों की नज़र से नहीं देखना चाहिए। अपने दिमाग में आप उनकी बात को घर ना करने दें। आप अपनी अच्छाई पर ही भरोसा करें तो अच्छा होगा।
11 फरवरी 2015 राशि मीन फाइनेंस।
यदि आप अपना व्यापार बढ़ाना चाह रहे हैं तो आज का दिन शुभकारी है। प्रचार धंधा बढ़ाने का सबसे बढ़िया तरीका है। इसके ज़रिए लोगों तक आपके व्यापार की जानकारी पहुंचेगी। अपना प्रचार प्रसार करने का यह बढ़िया दिन है, मौका न गंवाएँ।
राशि मीन हेल्थ।
आज आप तनाव को काबू में रखने की कोशिश करें। आप पाएँगे कि ब्लड प्रेशर बढ़ने का कारण टेंशन है और ये वही समय है जब आप ब्लड प्रेशर को बढ़ने से रोक सकते हैं। बढ़ता तनाव आपकी सेहत और ज़िंदगी को प्रभावित कर सकता है, जिसे आप देख नहीं पा रहे हैं। इसलिए कुछ समय निकालकर ध्यान में बैठें ताकि आप अपने दिमाग को ठंडा कर सकें और पाचन क्रिया को मज़बूत करें।
इसी के साथ हम अलविदा लेते हैं। तो आप अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और हाँ, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपकी राशि कौन सी है। मैं भी देखूं ज़रा मेरी राशि किसके साथ मिलती है। धन्यवाद।
Astroyogi, India's number one live astrology app.